दोस्तों, इंडिया एक मल्टी रिलीजियस कंट्री है जहां हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई समेत विभिन्न धर्मों के लोग सद्भावना और भाईचारे के साथ सदियों से रहते चले आए हैं। फेमस इंडियन फिलोसोफर और देश के पहले vice president doctor Sarvepalli Radhakrishna की माने तो भारत में मौजूद विभिन्न धर्म बाहर से देखने पर भले ही अलग अलग नजर आए, लेकिन सभी धर्मों में कुछ इंटरनल और एक्सटर्नल सिमिलैरिटीज मौजूद हैं। सभी धर्म मानते हैं कि इस संसार को बनाने वाली एक सुप्रीम पावर है, जिसे हम परमात्मा, ईश्वर या अल्लाह जैसे अलग अलग नाम से पुकारते हैं। वेदास, कुरान या बाइबल जैसे किसी एक पवित्र किताब का होना भी इन सिमिलैरिटीज को दर्शाता है और रुद्राक्ष भी एक ऐसे ही रिलीजियस सिमिलैरिटी का हिस्सा है। दोस्तों, रुद्राक्ष सीड्स को हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, सिखिज्म समेत अनेक धर्मों में पवित्र माना गया है। रिलीजियस ऑर्नामेंट से लेकर मंत्र उच्चारण के लिए प्रेयर बीड्स के रूप में इन रुद्राक्ष सीड का यूज वेरियस पर्पसेस के लिए किया जाता रहा है। अक्सर हम साधु संत और लोगों के हाथ या गले में रुद्राक्ष की माला देखते हैं, लेकिन रुद्राक्ष कहाँ से आते हैं इस बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। रुद्राक्ष ट्री को इलियोकार्पस गेंट्रिस भी कहा जाता है और इन ट्रीज की हाइट पचास से दो सौ फीट तक होती है। दरअसल रुद्राक्ष ट्री पर लगने वाला एक फल का बीज होता है जो पक जाने के बाद ब्लू कलर यानी नीले रंग का दिखाई देता है और इसीलिए इसे ब्लू सीड भी कहा जाता है। दोस्तों, इंडिया में ये ट्रीज हिमालयन फुट हिल्स और गैंगेटिक प्लेन्स में पाए जाते हैं। इंडिया के अलावा नेपाल, साउथ ईस्ट एशिया और ऑस्ट्रेलिया तक इन ट्रीज को देखा जा सकता है। इन सभी कंट्रीज में कुल मिलाकर तीन सौ से भी ज़्यादा रुद्राक्ष ट्रीज की स्पीसीज पाई जाती हैं। वैसे तो इंडिया, इंडोनेशिया और दूसरी बहुत सी कंट्रीज रुद्राक्ष सीड्स का ट्रेड करती हैं, लेकिन अगर ग्लोबल ट्रेड की बात करें तो नेपाल वर्ल्ड के टॉप एक्सपोर्टर्स में से एक है। दोस्तों, आज नेपाल से एक्सपोर्ट होने वाली वेरियस कमोडिटीज़ के बीच रुद्राक्ष सीड्स की अपनी एक अलग पहचान है और आज नेपाल के लोगों की ज़िंदगी में ये सीड एक छोटी लेकिन अहम भूमिका निभा रहा है। वैसे तो नेपाल पूरी दुनिया में इन रुद्राक्ष सीड्स को एक्सपोर्ट करता है, लेकिन एक वास्ट बुद्धिस्ट पॉपुलेशन होल्ड करने की वजह से चाइना नेपाल के लिए रुद्राक्ष सीड्स का एक बड़ा मार्केट है। दोस्तों, हर साल चाइना लाखों रुद्राक्ष सीड्स नेपाल से इंपोर्ट करता है और फिर इन रॉ सीड्स को रिंग्स या चेन्स जैसे फाइनल गुड्स में कन्वर्ट करके दूसरी कंट्रीज में एक्सपोर्ट करता है। ऐसा करने से नेपाल के रुद्राक्ष ट्रेडर और चाइना के रुद्राक्ष रिलेटेड प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर्स दोनों को फायदा होता है। कुछ समय पहले तक ये दोनों देशों के लिए एक विन विन सिचुएशन थी, लेकिन ट्वेंटी नाइनटीन में कोरोना की वजह से लार्ज ग्लोबल लॉकडाउन ने इस सिचुएशन को बदल कर रख दिया।
दोस्तों, आज की हमारी वीडियो नेपाल से होने वाले रुद्राक्ष सीड के इसी ट्रेड को आपसे शेयर करना है, जहां हम कोरोना महामारी के बाद नेपाल और चाइना के बीच होने वाले रुद्राक्ष ट्रेड में आई कमी को डिटेल में समझने का प्रयास करेंगे। हम इस बात पे भी चर्चा करेंगे कि किस तरह नेपाल और चाइना के बीच रुद्राक्ष ट्रेड में आई कमी को इंडिया अपने जियोपॉलिटिकल गेन के लिए यूटिलाइज कर सकता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये video U P S C mains examination के पर्सपेक्टिव से भी रेलेवेंट है और इस टॉपिक से रिलेटेड सवाल U P S C G S three के इंडियन इकोनॉमी सेक्शन में पूछे जा सकते हैं। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। दोस्तों, study iq आप सबके लिए लेके आया है एक बहुत ही खास कोर्स। पहली बार study I Q U P S C pre plus mains के लिए एक फुली लाइव कोर्स लॉन्च करने जा रहा है। इस कोर्स में नौ सौ घंटे से ज़्यादा की लाइव क्लासेस होंगी, जिसमें स्टैटिक पोर्शन से लेकर करंट अफेयर्स, ऐसे सीसैट तक सब कुछ कवर किया जाएगा। और साथ ही साथ आपको मिलेगी वन टू वन मेंटोरशिप, जिसकी वजह से आप अपने मेंटोर से बिना हिचकिचाए अपने डाउट्स को पूछ सकेंगे। और आपके एग्जाम फियर को दूर करने के लिए आपको दिए जाएंगे मॉक पेपर्स प्रीलिम्स एग्जाम के लिए, और साथ ही साथ मेंस की तैयारी को पुरजोर करने के लिए आपसे इस कोर्स में आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी। और दोस्तों, ये सब कुछ आपको मिलेगा सिर्फ अठारह हज़ार पाँच सौ के डिस्काउंटेड प्राइस पे, अगर आप यूज़ करते हैं coupon code A G live. Batch की शुरुआत ट्वेंटिएथ जून शाम छः बजे से हो रही है, जिसकी डिटेल्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएगी। तो study iq के साथ अब आप भी कहिए कि तैयारी हुई अफोर्डेबल। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, नेपाल एक हिंदू मेजोरिटी कंट्री है और चाइनीज पॉपुलेशन का एक बड़ा हिस्सा बुद्धिज्म को फॉलो करता है। इसलिए नेपाल और चाइना के बीच रुद्राक्ष सीड्स के ट्रेड को समझने से पहले रुद्राक्ष के रिलीजियस बैकग्राउंड और रिलीजियस इंपॉर्टेंस को जानना बेहद ज़रूरी है। अगर हिंदुइज्म की बात करें तो रुद्राक्ष का इतिहास सदियों पुराना है। रुद्राक्ष एक संस्कृत शब्द है जिसकी उत्पत्ति मूल शब्द रुद्रा और अक्ष से मिलकर हुई है। यहाँ रुद्र शब्द शिव को और अक्ष शब्द आई यानी आंख को रिप्रेजेंट करता है। तो ये कुल मिलाकर रुद्राक्ष का मतलब है eye of Lord Shiva. Rudraksha tree के ओरिजिन से जुड़ी एक रोचक कहानी हिंदू मान्यताओं में देखने को मिलती है, जहां रुद्राक्ष को भगवान शिव के आंसू का प्रतीक माना गया है। अगर इन बिलीफ्स की माने तो जब माता सती ने खुद को अग्निकुंड में समाहित कर लिया था तो इस बात से दुखी होकर भगवान शिव माता सती के जले हुए शरीर को लेकर तीनों लोकों में विलाप करते रहे। भगवान शिव ने विलाप के कारण जिस जिस स्थान पर आंसू गिराए वहां रुद्राक्ष के वृक्ष की उत्पत्ति हुई। हिंदू लिटरेचर जैसे कि उपनिषद में भी रुद्राक्ष का जिक्र मिलता है। उपनिषद में रुद्राक्ष को मेडिकल और रिक्रिएशनल पर्पसेस के पर्सपेक्टिव से महत्वपूर्ण माना गया है। ऐसा माना जाता है कि रुद्राक्ष की माला गले में पहनने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और रुद्राक्ष सीड के ऑयल से एक्ने जैसी स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम से छुटकारा मिलता है। हिंदुइज्म की ही तरह बुद्धिज्म में भी रुद्राक्ष को स्पिरिचुअल और मेडिकल पर्सपेक्टिव से यूजफुल माना गया है। बुद्धिस्ट बिलीफ का यह मानना है कि रुद्राक्ष हमें नेगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्ट करता है और साथ ही ये एक व्यक्ति के जीवन में गुड फॉर्च्यून लेकर आता है। इन सारे मान्यताओं की वजह से एशियन कॉन्टिनेंट में रुद्राक्ष रिलेटेड प्रोडक्ट्स की काफ़ी डिमांड रहती है। दोस्तों, रुद्राक्ष और रिलीजन्स के इस कनेक्शन को समझने के बाद आइए अब अपने डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और नेपाल चाइना के बीच रुद्राक्ष ट्रेड से रिलेटेड करंट सिचुएशन को समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, अगर हम रुद्राक्ष ट्रेड की बात करें तो नेपाल के डिपार्टमेंट ऑफ कस्टम से मिले डेटा के according financial year twenty eighteen nineteen में नेपाल ने चौवालीस हज़ार केजी से भी ज़्यादा रुद्राक्ष सीड्स चाइना को एक्सपोर्ट किए थे। लेकिन ट्वेंटी नाइनटीन में ग्लोबल कोविड लॉकडाउन की वजह से फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी में ये क्वांटिटी सिर्फ अट्ठाईस हज़ार केजीज रह गई। चाइना की ओर से रुद्राक्ष सीड की डिमांड में आई इस कमी की वजह से नेपाली रुद्राक्ष ट्रेडर को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। लेकिन किसी एक कमोडिटी की डिमांड में आई कमी या कोविड की वजह से कुछ समय के लिए बायलैटरल ट्रेड का डिक्लाइन होना नेपाल के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना चिंताजनक क्यों है? दोस्तों, इन दोनों सवालों के बीच जवाब छुपा है नेपाल चाइना के बीच होने वाले ओवरऑल ट्रेड और चाइना की रॉ इंपोर्ट पॉलिसी में। हम आपको बताना चाहेंगे कि नेपाल और चाइना के बीच ओवरऑल ट्रेड में फायदे का तराजू पूरी तरह चाइना की ओर झुका नजर आता है। अगर financial year twenty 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 one की बात करें तो चाइना ने टोटल तेरह हज़ार एक सौ तिरासी करोड़ रुपीस का सामान नेपाल को एक्सपोर्ट किया। इन एक्सपोर्टेड आइटम्स में ब्रॉडकास्टिंग इक्विपमेंट, हेलीकॉप्टर और स्पेसक्राफ्ट जैसी हाईटेक प्रोडक्ट शामिल हैं। वहीं financial year twenty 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 one में नेपाल ने सिर्फ अड़तीस करोड़ रुपीस का सामान चाइना को एक्सपोर्ट किया। इन एक्सपोर्टेड आइटम्स में कारपेट, मेडिसिनल प्लांट्स और हैंडमेड पेंटिंग और स्कल्पचर शामिल थे। यानी अगर नेपाल चाइना बायलैटरल ट्रेड से financial year twenty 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 one में नेपाल को होने वाले ट्रेड डेफिसिट की बात करें तो यह तेरह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा था। दूसरी बड़ी समस्या चाइना की रॉ मटेरियल इंपोर्ट पॉलिसी है। दोस्तों, चाइना की रॉ मटेरियल इंपोर्ट पॉलिसी को समझने के लिए हम कॉलोनियल पीरियड में ब्रिटेन या ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा इंप्लीमेंट की गई पॉलिसी का एग्जाम्पल ले सकते हैं। जिस तरह कॉलोनियल पीरियड में ब्रिटेन दुनिया भर से सस्ते दामों में रॉ मटेरियल्स इंपोर्ट करता था और फिर उन रॉ मटेरियल्स को प्रोसेस कर फाइनल गुड्स में कन्वर्ट करके दुनिया भर में मुंह मांगी कीमतों पे बेच देता था, ठीक उसी तरह आज चाइना भी नेपाल से रुद्राक्ष सीड्स या दूसरे रॉ मटेरियल्स इंपोर्ट करता है और फिर इन रॉ मटेरियल्स को फाइनल गुड्स में कन्वर्ट करके ज़्यादा कीमत पर नेपाल और दूसरी कंट्रीज को बेच देता है। इस वजह से न सिर्फ नेपाल चाइना से आने वाले प्रोडक्ट्स पर हाईली डिपेंडेंट हो गया है, बल्कि ट्रेड डेफिसिट के नाम पर हर साल लाखों डॉलर्स भी नेपाल से चाइना की ओर चले जाते हैं।
इस डेफिसिट को पूरा करने के लिए नेपाल की सरकार को चाइना से लोन्स लेने पड़ते हैं और नेपाल की इकोनॉमी धीरे धीरे श्रीलंका की ही तरह China owned and China controlled होती जा रही है। Financial year twenty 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 one में नेपाल को debt to G D P ratio forty point five three percent था, जो नेपाल जैसी स्मॉल इकोनॉमी बेस्ड कंट्री के लिए चिंता का विषय है। चलिए, अब तक आप ये तो समझ गए होंगे कि किस तरह नेपाल रुद्राक्ष और दूसरे रॉ मटेरियल्स चाइना को एक्सपोर्ट करने के बावजूद ट्रेड डिक्लाइन फेस कर रहा है और डेट ट्रैप में फंसता जा रहा है। अब एक नज़र डालते हैं कि इस पूरी सिचुएशन में हमारा प्यारा भारत क्या रोल प्ले कर सकता है। दोस्तों, नेपाल और इंडिया के हिस्टोरिकल, जियोग्राफिकल, कल्चरल, रिलीजियस और इकोनॉमिक लिंकेजेस सदियों पुराने हैं। अपनी ज्ञान की रोशनी से पूरे संसार को रोशन करने वाले गौतम बुद्ध का जन्म अगर लुम्बिनी नेपाल में हुआ तो उन्हें ज्ञान प्राप्ति बौद्ध गया हिंदुस्तान में हुई। आज इंडिया के अलावा नेपाल ही दुनिया की एकमात्र हिंदू मेजोरिटी कंट्री है। दोनों देशों के बीच संबंध ओपन बॉर्डर्स या लोगों के अनहिंडर्ड मूवमेंट तक ही सीमित नहीं है, बल्कि दोनों देशों के बीच close marital and family link भी स्टैब्लिश्ड है। ऐसे अनेक कारणों से नेपाल इंडिया रिलेशन को रोटी बेटी का रिश्ता भी कहा जाता है। इन सब के अलावा आज दोनों देश सूर्य किरण जैसी मिलिट्री एक्सरसाइज और अरुण हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जैसे multi billion dollars investment projects को एक साथ मिलकर पूरा कर रहे हैं। लेकिन बीते कुछ सालों में दोनों देशों के बीच संबंधों में व्यापक बदलाव आए हैं। आज काला पानी, लिपुलेख जैसे बाउंड्री डिस्प्यूट की वजह से दोनों देशों के बीच एक रिफ्ट क्रिएट हुई है और चाइना इन्फ्लुएंस ने इस रिफ्ट को वाइड करने का काम किया है। तो किस तरह रुद्राक्ष सीड्स दोनों देशों के बीच इस दूरी को कम करने में मददगार साबित हो सकता है? दोस्तों, चाइना की ही तरह इंडिया में भी रुद्राक्ष रिलेटेड प्रोडक्ट्स की हैवी डिमांड है, लेकिन due to lack of processing industries हम अपने डिमांड्स को अब तक बाहर से इंपोर्ट किए गए प्रोडक्ट्स की मदद से पूरा कर रहे हैं। लेकिन मेड इन इंडिया और स्टार्टअप इंडिया जैसे गवर्नमेंट इनिशिएटिव की वजह से आज हमारे देश में एंटरप्रेन्योरशिप की एक नई लहर शुरू हुई है, जहां हम मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स को पूरी दुनिया में अपनी पहचान बनाने का मौका दे रहे हैं। इन्हीं इनिशिएटिव्स के कारण नेपाल चाइना के बीच क्रिएट हुए इस रुद्राक्ष सीड ट्रेड इम्बैलेंस को इंडिया बैलेंस कर सकता है। हम नेपाल से इन सीड्स को डायरेक्ट इंपोर्ट कर सकते हैं और फिर अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग इन्हें डिजायर्ड प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट कर दुनिया के किसी भी कोने में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ऐसा करने से न सिर्फ दोनों देशों के रिश्ते मजबूत होंगे, साथ ही साथ नेपाल के स्मॉल ट्रेडर्स को इंडिया जैसा वास्ट मार्केट मिलेगा और इंडिया के मैन्युफैक्चरर्स को नेपाल जैसा लो कॉस्ट मटेरियल डेस्टिनेशन का एक्सेस। लेकिन ऐसा करने के लिए हमारी सरकार को कुछ फंडामेंटल चेंजेस करने की आवश्यकता है। दोस्तों, नेपाल के ट्रेडर्स रुद्राक्ष सीड्स को इंडिया के बजाय चाइना को एक्सपोर्ट करते हैं। इसके पीछे कुछ बेसिक प्रॉब्लम्स एसोसिएटेड हैं। पहला प्रॉब्लम, आज चाइना द्वारा नेपाल से आने वाले रॉ मटेरियल्स को बिना किसी कस्टम ड्यूटी के अलाउ करना है। नतीजा ये होता है कि चाइनीज इंडस्ट्रीज को ये रॉ मटेरियल ड्यूटी फ्री होने की वजह से काफ़ी सस्ते में मिल जाते हैं। वहीं इंडिया आज भी नेपाल से आने वाले इन प्रोडक्ट्स पर कस्टम ड्यूटी इम्पोज करता है और नेचुरली इंडियन मैन्युफैक्चरर्स के लिए ये रॉ मटेरियल्स महंगे हो जाते हैं। हाई कॉस्ट रॉ मटेरियल की वजह से चाइना के मुकाबले इंडिया में प्रोड्यूस होने वाले रुद्राक्ष रिलेटेड प्रोडक्ट्स ज़्यादा कॉस्टली हो जाते हैं और ग्लोबल मार्केट में चाइनीज़ प्रोडक्ट्स के साथ कम्पीट नहीं कर पाते। अगला प्रॉब्लम है lack of proper connectivity routes between India and Nepal. तो ऑल्दो पिछले कुछ सालों में हमारी सरकार ने नेपाल के साथ कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने के उद्देश्य से बहुत से नए प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हैं। उदाहरण के तौर पे काठमांडू, नेपाल से रक्सौल, इंडिया के बीच रिसेंटली शुरू की गई इलेक्ट्रिक रेल। लेकिन इन सभी एफर्ट्स के बावजूद आज भी नेपाल और इंडिया के कंपेयर में नेपाल और चाइना के बीच ट्रांजिट रूट ज़्यादा सुगम और बेहतर है। जहां एक तरफ आज भी इंडिया और नेपाल के बीच होने वाले ट्रेड के लिए लैंड रूट्स आज भी डेवलपिंग स्टेज में हैं, वहीं चाइना ने बेहतर ट्रेड रूट्स को डेवलप कर लिया है। बेहतर कनेक्टिविटी की वजह से नेपाल से आने वाला रॉ मटेरियल आसानी और तेजी के साथ चाइना पहुंच जाता है। वहीं इंडियन मैन्युफैक्चरर्स को पुअर कनेक्टिविटी की वजह से हवाई मार्ग के जरिए रॉ मटेरियल नेपाल से इंपोर्ट करना पड़ता है, जो इस पूरे प्रोसेस को और महंगा बना देता है। तो दोस्तों, अगर इंडिया नेपाल और चाइना के बीच क्रिएट हुए इस ट्रेड वैक्यूम को भरना चाहता है तो हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने की ज़रूरत है। नेपाल भले ही एक छोटा देश हो, लेकिन जियोपॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से कहें तो सबसे छोटा कांटा ही सबसे ज़्यादा दर्द देता है। हमें ये बात भी नहीं भूलनी चाहिए कि इंडिया और नेपाल के बीच संबंध सदियों पुराने और गहरे हैं। भले ही पिछले कुछ सालों में चाइनीज़ इन्फ्लुएंस की वजह से नेपाल इंडिया रिलेशन में कुछ दूरियां आई हैं, लेकिन आज़ादी के बाद से नेपाल हमेशा एक शांति और समृद्ध पसंद पड़ोसी बनकर रहा है। शायद ये रुद्राक्ष ट्रेड दोनों देशों के रिश्तों की डोर को फिर से मजबूत करने में एक ब्रह्मास्त्र की तरह साबित हो। दोस्तों, अपने सेक्शन को यहीं एंड करते हैं और जाते जाते यूपीएससी मेंस एग्जामिनेशन में इस टॉपिक के रेलेवेंस को देखते हुए एक सवाल हम आपके लिए छोड़ के जाएंगे, जिसे आप कमेंट सेक्शन में जरूर आंसर करिएगा। And the question is, critically examine the role Rudraksha seeds can play in revitalising the geopolitical relation between India and Nepal. And with this question my friends, that's it for the video. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।